Reality show Bigg Boss season 13 के बाद माहिरा शर्मा को लेकर लगातार बड़ी खबरें सामने आई हैं। जी हां दोस्तों, जिस तरीके से माहिरा शर्मा सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव दिखी हैं, तो वहीं यहां पर माहिरा शर्मा ने एक से बढ़कर एक फोटोज भी आप सभी के बीच शेयर की हैं। लेकिन यहां पर भी माहिरा शर्मा ट्रोल होती हुई नजर आई। ऐसे में इसके बाद लगातार माहिरा शर्मा मुसीबत में फंसती हुई भी नजर आई। माहिरा शर्मा पर जब लग गया फेक अवार्ड लेने का आरोप। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड के बारे में। जब माहिरा शर्मा पर लगाए गए यहाँ पर आरोप, तो वहीं माहिरा ने भी यहाँ पर सोशल मीडिया के थ्रू अपनी बातें शेयर की और बताया किस तरीके से उन्हें ये अवार्ड मिला और उन्होंने भी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दे पाया। आपको बता दें कि माहिरा शर्मा जिस तरीके से मुसीबत में फंसती गई हैं, अब फिलहाल तो खबरें यही आई हैं, लेकिन देखते हैं कि माहिरा की ये मुसीबत कब उनका पीछा छोड़ती है। लेकिन अगर हम बात करें माहिरा का शो में खेलने को लेकर, तो यहाँ पर माहिरा की परफॉर्मेंस को लेकर माहिरा फिनाले तक जाती हुई दिखी और एंड में माहिरा घर से हो गई बेघर। ऐसे में अगर हम बात करें यहाँ पे माहिरा के साथ rashmi देसाई के बिहेव के बारे में, तो rashmi देसाई भी फिनाले के बाद काफ़ी पॉपुलर हो गई हैं, लगातार सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हैं, तो वहीं माहिरा भी। इन दोनों की दोस्ती ज़्यादा कुछ खास तो देखने को नहीं मिली बिग बॉस में, लेकिन अब खबरों के मुताबिक सामने आया है कि शायद इन दोनों की दोस्ती होने वाली है बहुत ही गहरी। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिरकार क्या हुआ है। लेकिन फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। Hello friends, welcome to our channel next9news और मैं हूं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। बता दें आप सभी को कि rashmi देसाई ने हाल ही में अपने इंटरव्यू में माहिरा और पारस को लेकर कई दिलचस्प बातें बताई हैं और किस तरीके से यहाँ पर rashmi देसाई माहिरा को लेकर बेहद ही पॉजिटिव बातें कहती हुई नजर आई हैं। यहाँ पर रश्मि ने माहिरा को लेकर तमाम बातें शेयर की हैं और माहिरा के बिहेव को भी लेकर। आपको बता दें कि जिस तरीके से इन दोनों को शो में लड़ते झगड़ते हुए देखा गया है, तो वहीं अब इन दोनों की बॉन्डिंग कितनी अच्छी हो गई है, बेहद ही अच्छी बॉन्डिंग शेयर करती हैं एक दूसरे से। तो चलिए बताते हैं आपको कि क्या कहा है rashmi देसाई ने माहिरा शर्मा को लेकर। देखिए हमारी एक खास report।
Reality show Bigg Boss में आप सभी ने ये तो देखा ही था कि जब घर में सभी कंटेस्टेंट थे तो लगातार एक दूसरे से लड़ते झगड़ते हुए देखे जाते थे।
यहाँ पर किसी के भी लड़ाई झगड़े छिपे नहीं। शो में जब भी आपने कंटेस्टेंट को देखा तो इन सभी के बीच मनमुटाव भी थे और ऐसे में यहाँ पर एक और ऐसी जोड़ी थी जो लड़ते झगड़ते हुए देखी गई थी और ये थी rashmi desai और माहिरा शर्मा। जी हाँ, माहिरा और रश्मि की लड़ाई झगड़े यहाँ पर अक्सर आप सभी ने देखे ही होंगे। वहीं पारस की बॉन्डिंग बेहद ही अच्छी दिखाई थी रश्मि से, तो वहीं यहाँ पर ग्रुप भी डिवाइड होते हुए दिखाई दिए। ऐसे में आपको बता दें कि हाल ही में rashmi desai से जब इंटरव्यू में पूछा गया माहिरा शर्मा के बारे में, तो यहाँ पर क्या कहती हुई नजर आई rashmi desai, आपको बताते हैं। दरअसल उनसे पूछा गया कि घर में बाकी के इतने सभी कंटेस्टेंट थे, तो वहीं उन्होंने पूछा कि आखिरकार माहिरा को लेकर रश्मि क्या कहती हैं। इंटरव्यू में माहिरा को लेकर रश्मि ने बहुत ही पॉजिटिव तरीके से सारी बातें बताई और बेहद ही खुश नजर आई। दरअसल उन्होंने कहा कि शो के बाहर आने के बाद माहिरा के साथ मेरी डेली कॉन्वर्सेशन होती है। हम रोज़ फ़ोन पर बात करते हैं। हम दोनों ऐसे बात करते हैं जैसे कि वो मेरी हाउसमेट है। मैं अपने घर के किसी सदस्य से बात कर रही हूँ जो मेरे साथ रोज़ रह रहा है। माहिरा बेहद ही क्यूट है और उसका एक बेहद ही क्यूट साइड भी है। आपने हमेशा शो में उसे लड़ते झगड़ते हुए देखा मेरे साथ, लेकिन उसका क्यूट साइड रश्मि को बेहद ही पसंद है। मैं हमेशा से ही उसे एक बच्चे की तरह ट्रीट करती हूँ और आज भी, लेकिन मुझे आइडिया ही नहीं था कि हमारा बॉन्ड इतना स्ट्रांग हो जाएगा। हम दोनों ही एक दूसरे से बात करेंगे, अच्छा लगता है मुझे। जी हाँ, आपने उससे लड़ते हुए देखा है, लेकिन घर से बाहर आने के बाद माहिरा से मेरी बात होती रहती है। और इस तरीके से रश्मि ने माहिरा को लेकर बहुत ही पॉजिटिव तरीके से सारी बातें बताईं। इस दौरान रश्मि बेहद ही खुश नजर आ रही थीं और वाकई में उन्हें माहिरा से बात करना बेहद ही पसंद आ रहा है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें, जब उनसे पूछा गया पारस के बारे में कि पारस आपके बीच में आ जाते थे दोनों के, तो वहीं उन्होंने कहा कि पारस हमारे बीच में जो दुश्मन बना था वो अब नहीं है, तो हमारा बॉन्ड अब और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है। फिलहाल पारस छाबड़ा बिजी हैं अपने स्वयंवर में, तो वहीं माहिरा शर्मा घर से बाहर हैं और लगातार rashmi desai से बात करती हुई नजर आ रही हैं। ये दोनों ही एक दूसरे से फ़ोन पर काफ़ी लंबे समय तक बात भी करती हैं। और इस तरीके से यहाँ पर rashmi desai ने शेयर किया माहिरा शर्मा के साथ बेहद ही प्यारा सा बॉन्ड और इन दोनों की दोस्ती शुरू हो चुकी है शो से बाहर आने के बाद। फिनाले के बाद लगातार ही ये दोनों एक दूसरे के साथ मस्ती करती हुई भी देखी गई। हाल ही में दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड के दौरान भी इन दोनों ने जमकर मस्ती की और इस तरीके से सामने आता है रश्मि और माहिरा का बेहद ही प्यारा सा बॉन्ड उन सभी फैंस के बीच। सोशल मीडिया पर रश्मि और माहिरा को लेकर काफ़ी ट्रेंड किया जा रहा है, तो वहीं माहिरा को लेकर भी तमाम खबरें सामने आ रही हैं। ऐसे में रश्मि और माहिरा की दोस्ती को लेकर अब एक और बड़ी बात सामने आ गई है, जो कि खुद rashmi desai ने अपने इंटरव्यू में बताई है।
और इस तरीके से रश्मि ने बताया है माहिरा के संग बढ़ती हुई दोस्ती को। इन दोनों की दोस्ती दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। जिस तरीके से हमने आपको बताया कि रश्मि ने खुद कहा है कि उन दोनों की फ़ोन पर कॉन्वर्सेशन डेली होती है और इस तरीके से यहाँ पर साफ तौर पर जाहिर होता है कि माहिरा और रश्मि की दोस्ती बढ़ती ही जा रही है। फिलहाल इन दोनों को देखा गया था इवेंट में, अवार्ड फंक्शन में, और उस दौरान भी लगातार मस्ती करती हुई देखी गई। वेल फ्रेंड्स, आप क्या कहते हैं रश्मि और यहाँ पर माहिरा के साथ दोस्ती को लेकर, या आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।